हेलो और वेलकम हैं आप सबका आज इस सेशन में हम बात करेंगे डिजिटल डॉक्युमेंटेशन का एडवांस पार्ट यानि के इंट्रोडक्शन लेंगे हम इसके अंदर लिवरे ओफिस राइटर का यह बिसिकली जो यह वीडियो है यह आपके एनस को फाइट इस के लिवल MS word होता है आपके documents यह बनाने के लिए किसी भी तरह के ऐसे ही आपका library office राइटर होता है आपके किसी भी तरह का document बनाने के लिए एक बार इसका इंट्रफेस देखें अगर हम तो यहाँ पर हमारे पास यह अल्मूस एक जीसा ही दिखता है थोड़ा सा इंट्रफेस अलग है यह हम इसके इंट्रोक्शन के अंदर देखेंगे कि यहाँ पर इसमें किस component को क्या बोलते हैं इसमें मेन्यूस होते हैं सेंडर टूलबार्स होती हैं अगर आपने मेन्यूस और टूलबार्स यहां पर अविलेबल हैं तो अगर आप ने थोड़ा बहुत बहुत भी काम किया है MS Word के अंदर तो आप इससे में comfortable रहेंगे almost वैसे ही options हैं बस उनकी जो options की जगा है वो थोड़ी सी आपको थोड़ी सी बदले हुई मिलेगी और हो सकता है कुछ advanced options भी आपको यहां देखने को मिलेंगे इस tutorial को जो हम स्टार्ट करेंगे यहां से अब फिल कर सकते हैं कर आपको स्टार्टिंग से सीखना है और फिलाल जो हम स्टार्ट करेंगे इसमें यह हमारे कुछ topics हैं इसको हम cover करेंगे इसके अंदर जिसमें हम देखेंगे कि हम styles को कैसे बना सकते हैं और styles को कैसे manage कर सकते हैं आपके इस word processor में या आपके लिविर ऑफिस राइ हैं templates को कैसे manage करते हैं कैसे नए templates बनाए जाती है modify की जाती है अप्डेट के जाती है और इसी तरीके से फिर हम table of content देखेंगे क्या होता है और उनको कैसे कस्टमाइज करते हैं और last option इसमें मेल मर्च का है कि मेल मर्च का आपको introduction जो है वह वैसे 9th class में भी दिया था बट य है कि clear ना हो topics तो उसके लिए मैं separate आपको नीचे हैं पर available करवाओंगा link आप उनको follow कर सकते हैं तो इसके लिए अब next वीडियो का wait कीजिए जिसमें हम starting में first topic से start करेंगे apply style से thank you very much